दुनिया के महाल लोगों के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब कीजे हमारे चैनल इंडियन बायोग्राफी चैनल को और प्रेस करें बेल आइगन को ताकि आप पासकें वीडियो सबसे पहले दोस्तो बाबारामरहीम के साध्वी के बलातकार के मामले में दोसी सावित होने के बाद इंटरनेट पर बाबारामरहीम को लेकर जंग छिड़ चुकी है हर कोई बाबारामरहीम की हिस्ट्री जानना चाहता है तो दोस्तो बिना समय गवाए मैं आपको बताता हूँ बावार राम रहीम कौन है उसका सामराज इतना बड़ा कैसे हो गया उसके क्या बिजनिस है और उसने अब तक कौन-कौन से काम किये हैं तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए डेरा सच्चा सोदा के चीफ गुर्मीत सेह राम रहीम को सेक्स्वल हैरेसमेंट केस में सुक्रवार को CBI कोट ने दिवसी करार दिया राजिस्थान के गंगा नगर में रहने वाले गुर्मीत सेह ने 1990 में डेरा की गद्दी समाली थी इसके बाद से आज तक डेरा और उसके चीफ राम रहीम सें कई विवादों में रहे राम रहीम अब हिरासत में है सजा पर फैसला सौंबार को होगा बाबा राम रहीम के खिलाफ केस एक गुमनाम चिट्थी के से सामने आया था उस चुठी के सामने आने के बाद जांच के आदेश दिये गए थे बाबा रामरहीम के ही आस्रम में रहने वाली एक लड़की ने तकालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी बाचपी को सन 2000 में एक चिठी लिखी थी इसमें साध्वी ने लिखा था कि वह पंजाब की रहने वाली है और सिर्सा के डेरा सच्चा सौदा में पांस साल से रह रही है डेरे में साध्वीयों का यौन सोसन किया जा रहा है लेटर मैं बढ़िंदा कुरुछेत्र की कुछ साध्वी के योन सुसन के मामले बताए गए थे साध्वी ने इंसाफ की गुहार लगाई थी और यह भी कहा था कि मैं अपना नाम नहीं लिखने चाहती हूँ अगर मैं अपना नाम बताती हूँ तो मुझे मार दिया जाएगा इस पूरे मामले की जाजपरताल एक एजनसी के माध्यम से कराई गई उसने यह भी लिखा कि हमारा डाक्टरी मुआयना कराया जाए ताकि घरवालों को पता चले कि यहां क्या चल रहा है साध्वी के लेटर में लिखी बातों का कुछ हसा बेहत आपत्ती जनक था इस कुमनाम लेटर के बाद ही बवाल सुरू हो गया इसके बाद डेरा चीफ के खिलाफ एक के बाद एक कई विवाद सामने आए रणजीस सिंग हत्याकांड और फिर पत्रकार रामचंदर छत्तपती हत्याकांड तीनों मामलों में डेरा प्रमुक आरूपी है मामला सामने आने के बाद 15 सालों के बाद पंचकुला में CVI की इस्पेसल कोट ने बाबा राम रही को sexual harassment का केस का दोसी पाया गया और उसकी सजा का एलान सामबार को होगा इस पूरे मामले से पंजाब युनिवर्शिटी में सहीद भागस्त्य चेयर के प्रोफेसर रोनकी राम कहते हैं गुरमीत राम रहीम पर कोट के फैसले से हरियाना और पंजाब के राजनेतिक समीकरण बदलेंगे यह सच है कि हरियाना और पंजाब में तमाम राजनेतिक दल नेता डेरा प्रमुखे आसिरवाद लेते रहे हैं इसकी बज़ए से कई दलों की सरकारें भी बनी हैं चुनाव में बाबा के सपोर्ट लेना लोगतंत के लिए खतरनाक है इससे कुछ वक्त के लिए तो फायदा उठाया जा सकता है लेकिन लंबे समय में यह सोसाइटी के लिए नुकसान दायक हो दोस्तो अब हम बताते हैं कि याकर क्यों लोग डेरा की ओर रुख करते हैं दोस्तो प्रोफेसर रोनकी राम कहते हैं सरकारों की गलत पॉसिविलिटी की बजह से भी लोग डेरा की और आस्रम की ओर जाते हैं डेरे, आस्रम, उनके बच्चों की पढ़ाई, रोजगार, बेटियों की साधी आदी की मदद करते हैं अगर यही काम सरकार हैं ठीक से करने लगें तो लोगों का रुझान डेरों की ओर से कम हो जाएगा दिल्चस्प बात यह है कि डेरा प्रमुख या संत कभी राजनेतिक दलों के पास नहीं जाते बलकि राजनेता उनके पास आते हैं ताकि वे अपने समर्थकों के बोट उनके पक्च में करा सके दोस्तो अब हम बताते हैं कि किस तरह के होते हैं अनुयाई प्रोफेसर मंजीत से कहते हैं ऐसे अनुयाईयों में ज़्यादा तर लोग सिस्टम या अपरकास्ट सिफ प्रतालित सोसित होते हैं इसी लोग बाबाओं को फॉलो कर सकते हैं उन लोगों को अपने गुरू के लिए प्रदर्सनों या कारिक्रामों में आकर आत्मसंतुष्टी मिलती हैं हमारा मानना है कि सिखिज्म, हिंदुिस्म और आरे समाज के फेल होने की बज़े से ही डेरे आस्रम आधी बनते हैं और आगे बढ़ते हैं अगर सिखिज्म और आरे समाज प्रभावी होते तो जाती जाती के लोग डेरे की ओर नहीं बढ़ते फिर ये आस्रम ही नहीं पहुंचते इन्हें राजनेतिक दल शेह देते हैं क्योंकि वे इनका चुनावी फायदा उठाते हैं राजनेतिक दलों ने सत्ता हासिल करने के लिए डेरे का भरपूर फायदा उठाए हाला कि डेरा प्रमुक राम रहीम बेटे को उत्तरअधिकारी बना चुके हैं सजा होने पर उनका बेटा ही डेरी की कमाल समाले दोस्तो बाबा राम रही के बचाओ में सीनियर बकील लाल बहादुर खेलाव के मताबिक 1999 का मामला डेरी से कोट में फायल हुआ मामले में साइंटिफिक सबूतों को बरामद नहीं किया जा सका विक्टिम लड़की ने जाच के दोरान एक बार बयान बदला जाच कर रहे इंस्पेक्टर ने गवाही में कहा कि वह विक्टिम ने रेप की बात नहीं की और सीनियर बकील खेवाल के मताबिक आरोपी बहुत प्रभावसाली है जिसकी बजह से केस में देरी हुई देरी की बजह आरोपी प्रभावसाली होना बताया जया है और केस के दोरान कोई भी साइंटिफिक सबूत नहीं मिल सका अगर आरोपी की प्रभावसाली होने और दवाब पर बयान बदलने की बात सावित हो तो भी आरोपी पर कहवा ही हो सकती है दोस्तो अब हम आपको बताते हैं कि इस केस की हिस्ट्री क्या है अप्रेल 2002 में साध्वी ने हाई कोट और पूर प्रधान मंतरी अटिल बहारी बाचपई को एक लेटर लिखा था लेटर में लगाय आरोप पर डेरा चीफ के जानकारी हासिल करने में देर हो गई दोस्तो बाबा राम रहीम के खिलाब बलातकार के केस के अलावा एक पत्रकार छत्रपती पर हमला और हत्याकार आरोप भी है दोस्तो बाबा राम रहीम का जम्न 15 अगस्त 1907 कुछ राजिस्थान के स्री गंगा नगर जले के गुरसर मोधिया जट सिक परिवार में बाबा की तीन बेटियां भी है और एक बेटा भी है